This video is sponsored by 1xbet और ये एक global bookmaker company है जो की काफी सारी football teams के साथ corporation में like Barcelona, Liverpool और इस app के अंदर आपको काफी सारे sports और e-sports देखने के लिए मिल जाते हैं जिनको आप credit करकरना काफी सार बोनस कमा सकते हैं और इस app को use करने के लिए सिर्फ आपको sign up करना होगा और मेरे दिये हुए अगर आप promo code से sign up करते हैं तो आपको up to hundred dollars तक का bonus दिलेगा तो bonus पाने के लिए link मैंने comment section में pin करा है तो महां से जाकर sign up कर लीजे hundred dollars की बात है भाई तो पहुँच जाए तो आप मैंसे कुछ लोग सोचते हैं कि मैं fake comparison करता हूँ या fake review करता हूँ फोन का क्योंकि मुझे वीवो के फोन काफी जादा पसंद है है ना लेकिन भाई actual में बात ही है कि ना तो मुझे वीवो स्पॉंसर करती है ना ही मुझे कोई और कंपनी स्पॉंसर करती है तो आप जितने भी फोन में अपने चैनल पर दिखाता है करने वाला इन दोनों फोन का और यहां पर ना कैमरा कंपेरिजन फुल जो है वो नेक्स्ट वीडियो के अंदर आगा क्योंकि कैमरे के ऊपर काफी बड़ी वीडियो बन जाती है इस वचे से मैंने जोचा कि भाई उसका मसाला अलगी तयार करेंगे तो आज की इस वीडियो इस वीडियो पर थाउजन लाइक का और साथ साथ कमेंट करकर बताएं पैस पार इस वीडियो और यूट्यूब को पता नहीं क्या भाई किसी के पास नोटिफिकेशन जाए ना जाए हेटर्स के पास ज़रूर चली जाती है उनके सबसे पहले डिसलाइक आ जाते है विदिन इन वीडियो देखी भी डिसलाइक वाट इस यूट्यूब यहां पर इन सारी चीजों को छोड़ते हो बात करते हैं M30S और यहां पर जीवन एक्स और M30S पर भी ऐसे मस्ट ओफर चला है तो यहां पर जो M30S से जीवन एक सिर्फ साथ सो रुपे महेंगा मिल रहा है अब क् आपको स्क्रीन देखने के लिए मिलती है वह सिक्स पॉइंट फॉर इंच का सूपर एमॉलेट पैनल विद 411 पी और यहां पर बैजल आपको काफी कम देखने के लिए मिलते हैं और में जीवन एक्स की बात करूं तो 6.38 इंच का सूपर एमॉलेट पैनल हां जी हां यहां और दोनों में सूपर एमॉलेट पैनल का यूज करा गया है लेकिन फर्किये हैं दोनों के अंदर की अंदर ना आपको बैक पर फिंगर प्रिंट सेंसर देखने के लिए मिलता है तो जीवन एक्स में वह काफी जादा कम दी गई है और यहां पर मैं एक बात बताना चालते ह और वहीं पर M30s की बात करूँ तो यहां पर आपको 420 nits की brightness देखने के लिए मिलती है तो विविंग एंगल दोनों के लगबग बराबर है और brightness भी दोनों की बराबर है दोनों के अंदर आपको आई प्रोटेक्शन का ऐसे मोड देखने के लिए मिलता है और दोनों के Dragon Trail का यूज करा गया अब दोनों में से कौन से बैटर होगा तो भाई यहां पर मुझे लगता है जीवन एक्स की जो फ्रेंट बिल्ट है वो ज्यादा बैटर होगी है अब बैक बिल्ट की बात करें तो मैं बताना चाहूंगो दोनों फोन का आफिस वाद अट्रेक्टिव देखने में M30S के पास जो एडवांटेज वही है कम लाइट में ज्यादा चमकता है फोन आप देख सकते हैं इतनी लाइट में और अगर मैं यहीं पर अपने जीवन एक्स को लिया हूं तो आप देख सकते हैं तो भाई अगर आप चमकीली चीजें से प्यार करते हो तो M30S आपके लिए बैट रहें लेकिन यहां पर बिल्ड की बात करूँ तो यह अंदर की तरफ नहीं दवतिस की बैक अगर मैं प्रैस करूँगा और वहीं पर M30S जो अगर मैं प्रैस करूँगा तो यह रखना है और यह बात मैं इसलिए उठाई क्योंकि मुझसे लास्ट वीड तो कवर लगाना पड़ेगा कोई हलका सा लगालो बंपर लगालो साइट साइट का वह ज्यादे बैटर रहेगा यह तो कि बात आपको बैक पर फिंगर प्रिंट सेंसर दिया गया और यहां पर इस्पीड की बात करें तो दोनों की भाई मुझे तो सेम लगी और आप यहां है। है। टककर दे रही है, तो अगर फिंगर पिर्षाइब है कि यहां पर आप अब से लिए तो बहुत है, यहां पर आप देख सकते हैं game नौग का एक और देख सकता है तो यहां पर no doubt вариант एक जो क्लि coupling काफी जादा बंद क्ली यहां इस है I तो आई आपको दिग गया होगा कि face and look किसका जादा फास्ट है बैक बिल्ड की बात होगे अब बात कर लेते हैं के camera sensors की तो फ्रेंट पर आपको दोनों में dewdrop notch दी गई है और M30S के इंदर आपको 16 megapixel का camera sensor दिया गया है बिल्कुर natural colors लेता लेकिन हाँ पर details की बात करें तो यह आदी भी नहीं है अगर मैं इसे compare करूँ Z1X के अगर मैं bouquet mode की बात करें तो bouquet mode जो है ना वह काफी जादा अच्छी तिरके से maintain कर रहा है दोनों ही phone ने लेकिन अगर मैं details की बात करें तो Z1X यहाँ पर winner है और edge detection की थोड़ी हल्की सी और advance बात करें तो भाई यहाँ पर M30S winner है तो यहाँ पर आपको देखना होगा कि आपको edge detection की तरफ जाना है details की तरफ जाना है natural colors की तरफ जाना है GM2 यह GM1 नहीं है 48 MP का यहाँ पर पिक्सल साइज है वह 0.8 micrometer है और वहीं पर मैं यहाँ पर बात करो Z1X की तो यहाँ पर sony MX 582 यूज करा गया दोनों ही phone 4K में वीडियो रिकोर्ड कर सकते हैं 30 fps 60 fps को option नहीं दिया गया बाई दोनों यह अंदर अब सेकंड कैमरा दोनों के अंदर अल्ट्रावाइट दिया गया थर्ड कैमरा इसमें देखने के लिए मिलता है तो यहां पर भाई मुझे लगता है कि यह विनर है लेकिन मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं जो कलर है वह बाई नो डाउट दोनों के अंदर काफी अच्छी आ रहे हैं लेकिन अगर मैं करता तो काफी जादा बड़ी हो जाती और बड़ी वीडियो किसको देखना पसंद मुझे देखना तो पसंद नहीं है यहां पर मैं यहां पर अगर आप आप HDR पर खेलने की कोशिश करेंगे तो भाई भर भर कर लेग आएंगे मतलब यह दिखाने के लिए इन्होंने अनलोक कर दिया सैटिंग्स लेकिन एक्च्वल में जो इसके इंदर सही चलता है वह एच्छी पर सही चलता है तो नो डाउट यहां पर जीवन एक्स सोड़ा चला गया है क्योंकि यहां पर काफी जाद आची स्मूतनेस देखने के लिए मिलते हैं पब जी के अंदर और वीडियो देख रहें तो लाइक ज़रूर कर देना और यहां पर M30S उपर की तरफ से हीट होता है एक गेम में भाई यह उपर की तरफ से 40 डिगरी तक चला गया चालिज डिगरी सेल्सियस और यह 37 गया था आगे और पीछे की तरफ से बाइदेवेए हीट नहीं होता थोड़ा बहुत वों हो जाता है मुझे किसी ने कहा था कि हीट नहीं होता भाई मैंने हीट नहीं बोला था वह वों बोला था वीडियो अच्छे से देखने के लिए म अब यहां पर यह तो कोई बात इनकी अभी स्पीड की बात करें तो भाई नो डाउट M30S ज्यादा बैट ऑप्टिमाइज है हर चीज के अंदर अगर मैं PUBG भी ओपन करूंगा तो PUBG इसके अंदर जल्दी खुलता है लेकिन चलता इतना ज्यादा अच्छा नहीं है जैसे की Z V1X के अंदर चलता है तो आपको कोई भी डाउट है तो आप मुस्से पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में मैं कोशिश करूंगा आपको रिप्लाई करने के और हां नेक्स्ट वीडियो वाई कैमरें आने वाला है रियल में एक्स्ट इसका और इसका ऐसे खुतम कर देंगे हम